नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल Civil Ezone पर। मेरा नाम है दीपक सिंह बिष्ट। दोस्तों, जैसा कि हमने पिछले वीडियो में DFCCIL का जो previous year question paper है उसका नॉन टेक्निकल पार्ट हमने कवर किया था, ठीक है, जो ट्वेंटी क्वेश्चन थे तो हम हमने सॉल्व किए थे। और आज हम इसका जो टेक्निकल वाला पार्ट है, ठीक है, जो एटी क्वेश्चन है उसको सॉल्व करेंगे। एटी क्वेश्चन तो एक वीडियो में नहीं हो पाएंगे, इसको हम डिवाइड करके आज हम ट्वेंटी क्वेश्चन तक कर लेंगे, ठीक है, तो ताकि वीडियो ज़्यादा बड़ी ना हो, और नेक्स्ट हम अगले वीडियो में करेंगे। तो करते हैं स्टार्ट। तो पहला क्वेश्चन जो हमारा है टेक्निकल पोर्शन का, an activated carbon is specially treated carbon which has the property of absorbing and attracting impurities. Which of the following points are not among the advantages of activated carbon. यानी कि ये कह रहा है कि एक्टिवेटेड कार्बन जो है वो बहुत सारे मतलब जो इम्प्योरिटीज होती हैं, ठीक है, उनको क्या करता है, अट्रैक्ट करता है और एब्जॉर्ब करता है। ये उसके अंदर क्या होती है, एक प्रॉपर्टी होती है। तो ये बताने कि इनमें से जो तीन ऑप्शन दिए हैं कौन सा एडवांटेज जो है उसका वो नहीं है, है ना। तो दोस्तों पहला है it minimizes the chlorine demand of treated water. तो ये तो बिल्कुल सही बात है, क्योंकि क्लोरीन को किस लिए यूज़ करते हैं, डिसइनफेक्टेंट प्रोडक्ट के लिए यूज़ करते हैं, और एक्टिवेटेड कार्बन को भी डिसइनफेक्शन के लिए हम यूज़ कर सकते हैं, है ना। तो अगर हम एक्टिवेटेड कार्बन यूज़ करते हैं तो क्लोरीन डिमांड कम हो जाएगी। फिर दूसरा है इट एक्सेलरेट्स द कोगुलेशन। तो जैसे कि क्वेश्चन में बताया गया कि ये क्या है, इम्प्योरिटीज़ को अट्रैक्ट करता है और एब्जॉर्ब करता है, तो कोगुलेशन का भी आ, काम यही होता है। तो यानी कि ये क्या है, कोगुलेंट भी है, है ना, यानी कहने का मतलब है कोगुलेशन को इंक्रीज कर रहा है ये, ठीक, तो एक्सेलरेट कर रहा है। तीसरा, तो दोनों सही हुए। तीसरा इट्स ओवरडोज इज हार्मफुल। तो ओवरडोज इसका हार्मफुल नहीं होता है, ये इसमें जो सी आंसर है ये गलत होगा। ये कह रहा है कि हार्मफुल होता है, हार्मफुल नहीं होता है, ठीक है। जो एक्टिवेट कार्बन है इसका बेनिफिट ही हमें दिख रहा है, कोई हार्मफुल नहीं है इसका, ठीक। तो सी ऑप्शन सी हो जाएगा। फिर नेक्स्ट है which of the following statement is या are not among the major limitations of sprinkler irrigation. तो जैसे कि आपने इरिगेशन इंजीनियरिंग में पढ़ा होगा, इरिगेशन का एक मेथड होता है स्प्रिंकलर, है ना, स्प्रिंकलर इरिगेशन। तो कहाँ पे यूज़ करते हैं इसको, अनइवन सरफेस में, ठीक है, या हिली रीजन में यूज़ करते हैं। और जहाँ पे इरोजन ईजिली हो जाता है सॉइल का, वहाँ पे करता है कि इरोजन ना हो, इसलिए स्प्रिंकलिंग से करते हैं। तो ऑप्शन ए दे रखा है इसमें, तो ये कह रही कौन सा लिमिटेशंस नहीं है इसके, है ना। स्ट्रॉन्ग ऑप्शन ए है strong wind disturb the sprinkling, तो ये एक लिमिटेशन है इसकी, है ना, यानी कि जो विंड है वो इस डिस्टर्ब करती है स्प्रिंकलिंग को, बिल्कुल सही बात है, तो ये भी एक लिमिटेशन है, है ना, यानी कि नुकसान है एक तरह का। और दूसरा है it requires heavy initial investment, बिल्कुल सही बात है, स्प्रिंकलर इरिगेशन में इनिशियल इन्वेस्टमेंट जो है वो काफ़ी ज़्यादा लगता है, है ना, हाई इनिशियल इन्वेस्टमेंट होता है, क्योंकि इसको पावर भी चाहिए, इलेक्ट्रिसिटी भी चाहिए, है ना, ताकि हाई हेड रहे, तो इन्वेस्टमेंट ज़्यादा होता है इसमें इनिशियल, तो दोनों सही है। तीसरा है it minimizes the erosion of the soil, कि ये इरोजन ऑफ सॉइल को क्या करते हैं, मिनिमाइज करते हैं।
तो ये मेजर लिमिटेशन इसका नहीं है, है ना। बाकी जो ऊपर वाले हैं ये मेजर लिमिटेशन है, लेकिन erosion of the soil, erosion ना हो उसके लिए तो हम इसको यूज़ करते हैं, ठीक है, यानी कि minimize the erosion of the soil, तो मिनिमाइज करता है ये, इसका मेजर लिमिटेशन नहीं है, है ना। तो सी आंसर हो जाएगा। तो स्प्रिंकलर इरीगेशन के बारे में कई बार एग्जाम में ये भी आता है कि इसकी जो एफिशिएंसी है वो कितनी होती है। तो दोस्तों इसकी जो एफिशिएंसी होती है वो होती है एट्टी परसेंट, है ना, एट्टी परसेंट एफिशिएंसी होती है। और मैक्सिमम किसकी होती है, ड्रिप इरीगेशन की होती है, उसकी होती है नाइन्टी परसेंट, ठीक है। तो ये आपने ध्यान रखना है। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है, which of the which one of the following is not among the types of signals classified on the basis of their function, यानी कि फंक्शन के बेस पे पूछ रहा है ये, बेस्ड ऑन देयर फंक्शन के बेस पे। तो फंक्शन के बेस पे दोस्तों शंटिंग सिग्नल होता है, सेमाफोर सिग्नल होता है और वार्नर सिग्नल होता है, है ना। तो कौन सा नहीं है, तो एडवांटेज स्टार्टर सिग्नल यानी कि तीसरा ऑप्शन सही हो जाएगा। तो type of signal based on their function आप देख सकते हैं जो डायग्राम में दिखा रखा है, स्टॉप सिग्नल होता है ये, है ना। जिस इसमें जो इसका सेमीफोर आर्म है ये क्या एकदम फ्लैट है, आप जैसे कि देख सकते हैं, ठीक। और नेक्स्ट ये है वार्निंग सिग्नल, ठीक है। इसमें जो इसका सेमीफोर आर्म है, है ना, यानी कि ये वी शेप में है अंदर की साइड, ठीक है। तो इस तरह से आप इसको ध्यान रख सकते हैं कि ये वार्निंग सिग्नल होता है, है ना। तीसरा है डिस्क सिग्नल, ठीक है, तो डिस्क के शेप में होता है ये, कुछ इस तरह से होता है, नोट कर लीजिएगा इन चीज़ों को आप। और चौथा है फिर रंगीन यानी कि कलर सिग्नल, ठीक है। तो जैसे कि आप सड़क पे चौराहों पे देखते ही होंगे तो क्या होते हैं, वो, वो होता है कलर सिग्नल, तो they based on their function, है ना। और जो स्टॉप सिग्नल है उसी को ही सेमाफोर सिग्नल भी कहा जाता है, ठीक है, नोट कर लीजिएगा। तो ये थे बेस्ड ऑन फंक्शन। और classification of signal based on location आप देख सकते हैं, एक्सटर्नल सिग्नल, ठीक है, बाहरी सिग्नल यानी कि एक्सटर्नल सिग्नल, दूसरा होम सिग्नल, तीसरा स्टार्टर सिग्नल और चौथा है एडवांस्ड स्टार्टर सिग्नल। तो यह है बेस्ड ऑन लोकेशन, तो ये भी आप नोट कर सकते हैं, ठीक है दोस्तों। तो जैसे क्वेश्चन में पूछा था कि बेस्ड ऑन फंक्शन कौन सा नहीं है, एडवांस्ड स्टार्टर सिग्नल नहीं है, है ना। क्या है ये, ये है बेस्ड ऑन लोकेशन, जैसे अभी हमने पढ़ा है, ठीक है। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है, as recommended is in I S four fifty six match the following according to the recommendation slumps for various concrete works and select the correct. मतलब ये बताना इसमें कि टाइप ऑफ कंस्ट्रक्शन दिया है और जो मैक्सिमम लिमिटेशन है उसके स्लम्प की वो मैच करानी है इसमें, ठीक है। तो जैसे कि पेमेंट के लिए, पेमेंट के लिए कितना होता है मैक्सिमम, फिफ्टी होता है, ट्वेंटी फाइव टू फिफ्टी, है ना। तो सेकंड आंसर सेकंड हो जाएगा, सेकंड से मैच करा देंगे इसको, है ना। और अनरिनफोर्स्ड फुटिंग के लिए क्या होता है, सेवेंटी फाइव तक होता है मैक्सिमम लिमिट स्लम्प की। रेनफोर्स के लिए हंड्रेड तक होता है और कॉलम के लिए वन ट्वेंटी फाइव तक होता है। तो इसके अकॉर्डिंग अगर हम मैच करें तो ऑप्शन नंबर सेकंड जो है ये करेक्ट हो जाएगा, है ना।
तो स्लम्प निकालने के लिए जो हम इंस्ट्रूमेंट यूज़ करते हैं वो आप देख सकते हैं डायग्राम में, ठीक है। इसमें आपको एक फ्रस्टम दिखाई दे रहा है, है ना, जिसका साइज़ क्या होता है टेन, इसका जो डाया होता है ऊपर से, है ना, ये वाला डाया, और ट्वेंटी सेंटीमीटर में, ठीक है, ये बॉटम डाया, और थर्टी जो है इसकी हाइट होती है। तो कई बार एग्जाम में पूछ लेता है ये भी, ठीक। और टैम्पिंग रॉड इसमें दिख सकते हैं आपको, ठीक है। तो और स्लम्प हम किसे मेजर करने के लिए यूज करते हैं, तो ये करते हैं हम दोस्तों वर्केबिलिटी को मेजर करने के लिए, तो ये आप याद रख सकते हैं। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है, which term is appropriate for the branch of physical geography which deals with the origin distribution of water on earth surface. यानी कि कौन सी ब्रांच है ऑफ फिजिकल ज्योग्राफी का, ये पूछ रही है, है ना, जो क्या करती है, जो डील्स करती है किसके साथ, यानी कि स्टडी करते हैं जिसमें हम किसकी, वाटर की, वाटर साइकिल की, है ना, origin distribution on the earth पे। तो किसमें करते हैं, हाइड्रोलॉजी में करते हैं, है ना। पहले क्या होती है, बादल बनते हैं, उससे बारिश होती है, ठीक है, और वो फ्लो होके जाती है रिवर में या सी में, वहाँ से इवापोरेशन होता है, ठीक है, इवापोरेशन होता है, ठीक। तो फिर से क्या होता है, फिर से वो क्लाउड के फॉर्म में कन्वर्ट होता है, उसके बाद फिर से बारिश होती है, तो ये साइकिल जो है चलती रहती है, इसी को कहते हैं हाइड्रोलॉजिकल साइकिल। तो किसमें स्टडी करते हैं इसका, हाइड्रोलॉजी में करते हैं। फिर नेक्स्ट है, in which type of foundation the length is considerably greater than its width. तो दोस्तों स्ट्रिप फुटिंग ही होती है जिसमें जो लेंथ है वो विड्थ से ज़्यादा, बहुत ज़्यादा होती है, बहुत ग्रेटर होती है, ठीक है। तो कौन सी होती है, स्ट्रिप फुटिंग या स्ट्रिप फाउंडेशन, ठीक। फिर नेक्स्ट है, इट इज नेक्स्ट है, is the algebraic sum of the moments of the force on either side of the section of a loaded beam. यानी कि कोई लोडेड बीम है, जैसे मान लो ये एक बीम है, ठीक है, ये है, इस पर लोड आ रहा है ऊपर से, ठीक। तो इस पर किसी किसी भी सेक्शन पे अगर हमें बेंडिंग मोमेंट निकालना है, मान लो ये वाई वाई सेक्शन है, इस पर निकालना है, तो कैसे निकालेंगे, हम एल्जेब्रिक सम लेंगे इस एक्सिस पे, है ना, जिस सेक्शन पे निकालना है वहाँ पे हम एल्जेब्रिक सम लेंगे ऑल मोमेंट्स का, जितने भी मोमेंट आ रहे होंगे इस सेक्शन पे, किसी भी एक साइड, है ना। तो यानी कि algebraic sum of moments of the force on either side, ठीक है, किसी भी एक साइड ले सकते हैं, या तो राइट साइड या लेफ्ट साइड, ठीक, ऑफ लोडेड बीम। तो इस क्या बोलते हैं उसको, बेंडिंग मोमेंट बोलते हैं। बेंडिंग मोमेंट निकालने के लिए ऐसे करते हैं ना। अगर हमें शियर फोर्स निकालना है तो तब क्या करेंगे, जैसे बीम है इस पर ये लोडेड है, ठीक है, तो शियर फोर्स निकालना है तो जिस सेक्शन पर शियर फोर्स निकालना है, मान लो वाई वाई सेक्शन पर निकालना है, तो एल्जेब्रिक सम ही करेंगे, लेकिन किसका, जितने भी लोड आ रहे होंगे या जो रिएक्शन लग रहा होगा ऑल फोर्सेज का, ठीक है। मोमेंट के लिए उस सेक्शन पे मोमेंट लेंगे दोनों किसी भी साइड, और शियर फोर्स के लिए लोड ले, ले लेंगे, ठीक है, एल्जेब्रिक सम लेंगे उनका, ठीक। एल्जेब्रिक सम मतलब विद साइन, ठीक है। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है, assume L is the load in newton and A is cross sectional area, then stress is equal to. तो दोस्तों जैसे कि हमें पता है स्ट्रेस इक्वल टू क्या होता है, स्ट्रेस इक्वल टू होता है फोर्स बाई एरिया, ठीक है, फोर्स बाई एरिया होता है। और फोर्स को किससे डिनोट कर रहे हैं यहाँ पे आप देख सकते हैं एल से बोल रहे हैं ना।
फोर्स बोल चाहे लोड बोल दो, तो एल डिवाइड बाई एरिया को ए से कर रहे हैं, है ना, और स्ट्रेस को हम एस से कर रहे हैं, तो कौन सा हमारा आंसर सही हो जाएगा, तो एल बाई ए थर्ड हो जाएगा ना ये। फिर next, a eight M M thick copper sheet is cut with a nine centimetre dia round punch, यानी कि ये कह रहा है कि एक एक शीट है, किसकी है, कॉपर की शीट है, ठीक है, आ, इसकी जो थिकनेस है इस शीट की कितनी है, यह है एट एम एम, ठीक, एट एम एम इसकी थिकनेस है, और जो इसकी, इसमें क्या कर रहे हैं, पंच कर रहे हैं हम, है ना, यानी कि एक होल कर रहे हैं। If if the punch exerts a force sixteen kilometre, मान लो यहाँ पे एक हम इसमें होल कर रहे हैं, ठीक, जिस जिस होल का डाया कितना है, नाइन सेंटीमीटर है, ठीक है, और जो फोर्स लगा रहे हैं हम, फोर्स किस फोर्स से कर रहे हैं, सिक्सटीन किलो न्यूटन, है ना, तो हमें क्या निकालना है, शियर स्ट्रेस निकालना है। अब देखो दोस्तों, शियर स्ट्रेस को हम टॉस से डिनोट करते हैं, है ना, तो शियर स्ट्रेस क्या हो जाएगा, फोर्स डिवाइड बाई एरिया, जिस एरिया पे वो फोर्स लग रहा है, कौन सा फोर्स लग, लगेगा यहाँ पे, यहाँ पे लगेगा शियर फोर्स, है ना, तो शियर फोर्स लग रहा है। तो दोस्तों फोर्स कितना है, फोर्स है हमारा सिक्सटीन किलो न्यूटन में, न्यूटन में कन्वर्ट करने के लिए थाउजेंड यानी टेन की पावर थ्री से मल्टीप्लाई कर दो, न्यूटन में हो जाएगा, डिवाइड बाई एरिया। अब ये देखने वाली बात है कि एरिया क्या होगा, तो जैसे कि आ, क्या ये यानी कि एक होल कर रहे हैं तो होल में ये पेरीमीटर और डेप्थ यही वाला तो एरिया लेंगे इसमें, फोर्स जो है इसी एरिया पे वर्क करेगा, ठीक है, तो यानी कि पेरीमीटर इंटू हाइट हो जाएगा, समझ रहे हो, तो पेरीमीटर क्या होगा, पाई डी, है ना, पाई इंटू डी कितना है, नाइन, नाइन तो सेंटीमीटर में तो नाइन्टी हो जाएगा एम एम में, इंटू हाइट कितनी है, एट एम एम है, समझ रहे हो, तो क्योंकि पाई डी तो पेरीमीटर हो गया, इंटू कितनी थिकनेस है, तो एट एम एम। इसको आप जब सॉल्व करोगे तो हमारा आंसर हो जाएगा seven point zero eight mega pascal. एक बार सॉल्व करके देखना आप इसको, ठीक है, तो थर्ड हमारा इसका आंसर हो जाएगा। फिर नेक्स्ट है, according to the soil mechanics which type of soil is not fully consolidated under the existing overburden pressure. तो कौन सी सॉइल है जो फुली कंसोलिडेटेड नहीं होती है ओवरबर्डन प्रेशर जब उसमें एग्जर्टेड है, लगा हुआ है, तो, तो कौन सी है, अंडर कंसोलिडेटेड सॉइल होगी ना, ठीक है, तो तीसरा हमारा आंसर सही हो जाएगा। फिर नेक्स्ट है dash is the normal stress when it acts into the area. तो यानी कि कोई एरिया है, मान लो ये एक एरिया है, है ना, इसके ऊपर लग रहा है क्या, एक फोर्स लग रहा है इस एरिया के ऊपर, तो इस पर अगर फोर्स लगा रहे हैं हम तो क्या होगा, ये कंप्रेस होगा ना ये ये वाला एरिया, तो इसलिए स्ट्रेस क्या होंगे, ये फोर्स कंप्रेसिव है तो स्ट्रेस भी कंप्रेसिव होंगे, ठीक है, तो सी आंसर हो जाएगा। नॉर्मल स्ट्रेस की बात करिए इसने, ठीक है, तो नॉर्मल यानी कि नाइन्टी डिग्री पे लग रहे हैं, ठीक है, तो कंप्रेसिव स्ट्रेस उसमें जनरेट होंगे। अकॉर्डिंग टू द, फिर next question, according to the assumptions According to the assumptions of Terzaghi's one dimensional consolidation theory, which of the following statement is incorrect? तो इनकरेक्ट इसमें बताना कौन सा गलत है। अब जैसे कि हम जानते हैं जो एजम्पशंस हैं टर्जागी के वन डायमेंशनल कंसोलिडेशन के, वो क्या है, एक तो होमोजीनियस होना चाहिए सॉइल, ठीक है, एक सैचुरेटेड होना चाहिए, लेकिन ये कह रहा है कि सॉइल इज 100% अनसैचुरेटेड, तो ये गलत हो गया, ये इनकरेक्ट हुआ ना, क्योंकि एजम्पशन में क्या माना है टर्जागी ने, होमोजीनियस होना चाहिए, आइसोट्रॉपिक होना चाहिए और 100% सैचुरेटेड होना होनी चाहिए सॉइल। और तीसरा क्या बोल रहे हैं, the soil is laterally confined, तो लेटरली कन्फाइंड होनी चाहिए, ये भी बिल्कुल सही है, है ना। तो बी जो है वो गलत दे रखा है, ठीक, यानी कि इस तरह से कंसिडर किया ना उसने कि लेटरली तो कन्फाइंड होना चाहिए, यानी कि इधर से वाटर पास नहीं होगा, वाटर किधर से पास होगा, या तो अपवर्ड में या डाउनवर्ड में, है ना, वो डिपेंड करता है कि एक डायरेक्शन में फ्लो हो रहा है कि दो में हो रहा है, ठीक है। और यहाँ से निकल के आता है time factor T V, T into C V upon D square, ठीक, इसमें टी वी है टाइम फैक्टर, ठीक, और टी क्या है टाइम, जो कंसोलिडेशन है उसका टाइम इन डेज, और सी वी क्या है डिग्री ऑफ कंसोलिडेशन, और डी क्या है ड्रेनेज पाथ, ठीक है। ड्रेनेज पाथ अगर हमारा जो है ड्रेनेज बहुत साइड हो रहे हैं, बहुत साइड ड्रेनेज हो रहे हैं, तो डी बाई टू हो जाता है ये पाथ, है ना, यानी कि ये पूरा डी मानते हैं हम इसको, ये अगर वन साइड हो रहा है तो फिर डी, समझ गए, यानी कि पूरा पाथ होगा। तो अगर आपको डिटेल में पढ़ना होगा तो बता देना आप, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which of the following statements is are true about the types of gauge in Indian railways. तो फर्स्ट है ब्रॉड गेज जो है clear distance between the inner face of rails 1.676, बिल्कुल सही बात है, ब्रॉड गेज की जो डिस्टेंस होती है यही होती है। दूसरा मीटर गेज 1.240, ये गलत बात है, 1 मीटर होगी ना, 1000 एम एम। और तीसरा है नैरो गेज, तो 0.762 मीटर, ये भी सही है। दूसरा इसमें, ठीक है, दूसरा गलत है। बाकी इसने पूछा था कौन सा ट्रू है, विच इज़ ट्रू, तो फर्स्ट एंड थर्ड, तो फर्स्ट एंड थर्ड, ठीक है, ऑप्शन नंबर 2। और एक स्टैंडर्ड गेज भी होता है, वो भी बता देता हूँ आपको, 1436 है ना, 1.436 मीटर ये होते हैं। फिर नेक्स्ट है which among the following are the correct assumption in the theory of simple bending, यानी कि सिंपल बेंडिंग जो होती है, यानी कि एक बीम है, ये बीम है, ठीक है, इस पर फोर्स अप्लाई हो रहा है, लोड लग रहा है, तो ये क्या हो जाएगी, बेंड हो जाएगी, है ना। तो इसके जो एजम्पशंस हैं उसकी बात कर रहा है ये, तो करेक्ट एजम्पशन इनमें से कौन से हैं। तो फर्स्ट है the loads act perpendicular the beam axis, तो ये बीम है, इसकी एक्सिस है, इसके परपेंडिकुलर लग रहा है, बिल्कुल सही बात है, ये सही हो गया। द फिर दूसरा है the beam bends to a circular arc, तो जब लोड लगेगा तो ये बैंड होगा सर्कुलर आर्क में, बिल्कुल सर्कुलर आर्क में होता है, ये भी एजम्पशन इसका बिल्कुल सही है, ठीक है। बेंडिंग बेंडिंग जब होती है बीम में, सिंपल बेंडिंग की, सिंपल बेंडिंग का एजम्पशन है। फिर तीसरा है the beam is initially straight of constant cross section, तो बिल्कुल सही बात है, इनिशियली बीम तो एकदम स्ट्रेट होती है ना, आर्क तो बाद में बनता है जब लोडेड हो जाती है। तो beam is initially straight of constant cross section होता है इसका। तीनों आंसर इसके सही हैं, तीनों एजम्पशन सही हैं, तो यानी कि नंबर टू, ठीक है। फिर नेक्स्ट है, a project engineer collects a sample of red soil having moist unit weight. Soil जो है ये दे रखा है हमें 18.5 है ना, इसको हम गामा से भी डिनोट कर सकते हैं, gamma equal to 18.5 kilo newton per metre cube दे रखा है, और वाटर कंटेंट दे रखा है हमें 0.22 है ना, यानी परसेंट में दे रखा है, तो जब इसको फ्रैक्शन में करेंगे, डेसिमल में करेंगे तो क्या आएगा, 0.22 आएगा। स्पेसिफिक ग्रेविटी भी हमें दे रखी है सॉइल की, दे रखी है ना 2.85। वाइड रेशो हमें बताना है, ठीक है, ई बताना है हमें, और हमें वाटर की जो यूनिट का यूनिट वेट है वो भी दे रखा है 9.81। तो सिंपल हम ये फॉर्मूला लगा लेंगे इसमें, unit weight of soil equal to one plus W, W यानी कि water content, G gamma W upon one plus E, है ना। ये फॉर्मूला लगाओ दोस्तों, यहाँ से हमें गामा पता है, है ना, यूनिट वेट ऑफ सॉइल पता है, ठीक है, गामा बल्क बोल सकते हैं इसको, ये पता है। दूसरा हमें ये वाटर कंटेंट दिया है ना 0.22, ये रख सकते हैं। जी की वैल्यू हमें गिवन है 2.85, ये रख लो। गामा डब्ल्यू दिया 9.81, ये रखो, ठीक है। वन प्लस ई जो है इसको इस तरफ लाओ और फिर सॉल्व करके वन को उधर ले जाओगे तो ई निकल जाएगा। कितना आएगा हमारा ई, ये आएगा 0.84। इसको एक बार करके देखो खुद से, ठीक है, नहीं होगा तो फिर नेक्स्ट वीडियो में मैं इसको कराऊंगा। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है, dash is an engineered material that contains cement, polymers and glass fibers. It is mainly used in concrete products including ornamental structures, fountains, domes, etc. यानी कि इंडस्ट्रियल, यानी कि ये कह रहा है कि कौन सा कंक्रीट है, ठीक है, इंजीनियर्ड मटेरियल है जिसमें क्या होता है, सीमेंट होता है, पॉलीमर होता है, ग्लास फाइबर यूज होते हैं उसमें, उस कंक्रीट में cement, polymer, polymers and glass fibre होते हैं, ठीक। तो इसका यूज कहाँ करते हैं, ऑर्नामेंटल स्ट्रक्चर्स में, फाउंडेशन में भी करते हैं, डोम्स में भी करते हैं। तो वो होता है दोस्तों ग्लास फाइबर रिइंफोर्स्ड कंक्रीट, ठीक है, तो ये आप ध्यान रख सकते हैं। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है, according to the level of pressure applied lateral pressure is classified into various types. यानी कि जो लेटरल प्रेशर लगते हैं किसी सॉइल पे वो बहुत सारे टाइप के हो सकते हैं। Which of the following type lateral pressure refers to the minimum pressure exerted by the soil on the retaining wall. यानी कि मान लो ये रिटेनिंग वॉल है, ठीक है, इस पर क्या लग रहे हैं, प्रेशर लग रहे हैं। एक तीन तरह के प्रेशर लगते हैं ना, एक तो होता है जो इसको क्या करते हैं, रोटेट करता है बाहर की तरफ, है ना, outward outward from back side से, ठीक है। फिर दूसरा होता है एक, इसको कहते हैं एक्टिव अर्थ प्रेशर, जो बैक साइड से लगता है। फिर एक ये ऐसे में रोटेट करता है अंदर की तरफ, ठीक है, इसको कहते हैं पैसिव अर्थ प्रेशर, ठीक, इनवर्ड टू the backfill, यानी कि बैकफिल की तरफ लगता है ये, है ना। और एक क्या होता है, ये कॉन्स्टेंट होता है, मतलब ये ना इधर रोटेट करता है अंदर की तरफ, ना ही बाहर को करता है, ठीक। ये कॉन्स्टेंट इसको कहते हैं मतलब प्रेशर इन रेस्ट, ठीक है, अर्थ प्रेशर इन रेस्ट। तो इसमें जो मैक्सिमम वैल्यू होती है दोस्तों वो किसकी होती है, वो होती है पैसिव, इसको हम इनसे डिनोट करते हैं के पी से, ठीक है। Passive earth earth pressure coefficient ये सबसे बड़ा होता है। फिर होता है के नोट, यानी कि के नोट मतलब अर्थ प्रेशर इन रेस्ट, ठीक है। फिर होता है K A, active earth pressure coefficient होता है, ठीक है। Passive earth earth pressure coefficient और earth pressure coefficient in rest और एक्टिव अर्थ प्रेशर कॉफिशिएंट। तो सबसे मैक्सिमम जो प्रेशर लगता है वो पैसिव में, फिर रेस्ट में, और मिनिमम होता है किसमें, एक्टिव अर्थ प्रेशर कॉफिशिएंट होता है, ठीक है। तो मिनिमम पूछ रहा है, मिनिमम प्रेशर, तो ये एक्टिव अर्थ प्रेशर, तो क्वेश्चन में ये भी पूछ सकते हैं मैक्सिमम प्रेशर, तो फिर आपको पैसिव अर्थ प्रेशर मानना पड़ेगा, ठीक है। तो ये छोटी छोटी चीज़ें ही होती हैं जो एग्जाम में कन्फ्यूजन क्रिएट करती हैं अगर ठीक से हमने नहीं पढ़ा है तो, ठीक है। तो एग्जाम में कोई बहुत बड़ी चीज़ नहीं आती है, यही छोटी छोटी छोटे छोटे चीज़ें आती हैं, इन्हीं में हमारी सिली मिस्टेक हो जाती हैं, ठीक। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है, in the pile foundation which type of pile act as column and transmit the load through weak soil to the firm stratum at a greater depth. तो जैसे पाइल फाउंडेशन के बारे में आपको पता ही होगा, जैसे ये है पाइल फाउंडेशन, एक तो फ्रिक्शन के कारण जो होते हैं फ्रिक्शन पाइल होती है, ठीक है। एक होता है एंड बियरिंग पाइल्स, ठीक। दोनों में अंतर क्या है? अंतर यह है कि जो फ्रिक्शन पाइल होती है वो जो लोड को रेजिस्ट करती है वो किसके कारण करती है, पाइल के जो पैरामीटर है उसके जो सरफेस है उसके कॉन्टैक्ट में जितना एरिया होगा वो उसको रेजिस्ट करता है। ऊपर से लोड आ रहा है, है ना, ऊपर से लोड आ रहा है, नीचे से मतलब साइड की जो सॉइल है वो इस पर फ्रिक्शन जनरेट करेगी और उस लोड को क्या करेगी, रेजिस्ट करेगी, तो उसको कहते हैं फ्रिक्शन पाइल। और एक होती है जब ऐसा नहीं हो पाता है, सॉइल की कंडीशन होती है ना अलग अलग तरह की, तो ऐसा नहीं हो पाता है कि जो उसकी सराउंडिंग जो सॉइल है वो उसको रेजिस्ट करे उस लोड को ड्यू टू फ्रिक्शन, तो तब हम हमें ज़रूरत पड़ती है एंड बियरिंग पाइल की, यानी कि एक हार्ड स्टार्टा होता है, काफ़ी डीप में भी हो सकते हैं, तो वहाँ तक इस पाइल पाइल को हम ले जाएंगे और जो लोड आएगा वो उस हार्ड स्टार्टा में ट्रांसफ़र होगा, ठीक है। तो ये डिफरेंस होता है। तो वही ये पूछ रहे हैं कि जो पाइल फाउंडेशन है which type of pile acts as column, ठीक है, and transmit the load through weak soil में और टू अ फर्म स्टार्टम, यानी कि जो हार्ड स्टार्ट है वहाँ पे एट अ ग्रेटर डेप्थ, तो बियरिंग पाइल होगी, ठीक है। तो समझ में आ गया होगा आपके एंड बियरिंग पाइल, ठीक। फिर नेक्स्ट है what is the name of the method of design of a reinforced cement structure in which optimum use of inherent strength of both steel and concrete is made. तो कौन सा होता है हमारा अल्टीमेट लोड स्ट्रेंथ डिजाइन, ठीक है। इसी में क्या करते हैं, बहुत का करते हैं, स्टील एंड कंक्रीट बनते हैं जो। तो तीन तरह के हमारे डिजाइन होते हैं, है ना।
एक तो होता है वर्किंग स्ट्रेस मेथड, ठीक, एक होता है लिमिटेड स्टेट मेथड, एक होता है अल्टीमेट लोड मेथड, ठीक है। तो अल्टीमेट लोड में तो जितना लोड आ रहा है उसी के उतना ही हम डिजाइन में रखते हैं, ठीक, स्ट्रेंथ भी उतनी मानते हैं। और वर्किंग में जो है हम स्ट्रेंथ बहुत कम मानते हैं, है ना, जो स्ट्रक्चर है उसकी, तो इसमें हमारा काफ़ी लॉस भी हो जाते हैं, अननेसेसरी मटेरियल यूज होते हैं। और तीसरा है अल्टीमेट, तीसरा है लिमिटेड स्टेट मेथड, तो उसमें इकोनॉमिकल रहता है हमारा जो मेंबर है, तो इसलिए ज़्यादातर अब कौन सा यूज़ करते हैं, लिमिटेड स्टेट मेथड यूज़ करते हैं, तो अल्टीमेट यूज़ नहीं करते आप, है ना, और वर्किंग भी बहुत कम यूज़ करते हैं। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, which of the following factors affect the per capita demand of water, यानी कि जो पानी की डिमांड होती है कौन से फैक्टर हैं जो इफेक्ट करते हैं उस उस डिमांड को, ठीक है, ये पूछ रहे हैं। तो पहला क्या है, class climate condition, climatic condition of the region, तो वहाँ का जो क्लाइमेटिक कंडीशन है, वहाँ का वातावरण है किस तरह का है, है ना, तो बिल्कुल डिपेंड करेगा, ठीक, टेम्परेचर वगैरह ये सब करेगा, ज़्यादा टेम्परेचर होगा तो ज़्यादा पानी की आवश्यकता होगी, गर्मी में ज़्यादा पानी की आवश्यकता होती है ना। फिर इंडस्ट्रियल या commercial activities of the region, तो इंडस्ट्री ज़्यादा होगी तो ज़्यादा पानी यूज होगा तो डिमांड बढ़ेगी, बिल्कुल करते हैं। पॉपुलेशन, पॉपुलेशन ज़्यादा होगी तो ज़्यादा पानी की आवश्यकता होगी, तो तीनों कर रहे हैं ना, तो तीनों, ठीक है। तो दोस्तों आज इतने ही क्वेश्चन करते हैं, ठीक है, आ, फिर नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे, उसमें जो आगे का बचा हुआ पोर्शन है उसको हम सॉल्व करेंगे। तो दोस्तों आज का जो, जो QUESTION PAPER का सॉल्यूशन है वो आपको कैसा लगा कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा, और क्या सुझाव देना चाहेंगे आप, क्या हम इंप्रूवमेंट करें वो भी हमें जरूर बताएं। और अगर आपको वीडियो अच्छी लग रही है तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें और ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों को शेयर करें। तो फिर मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।